संयुक्त राष्ट्र के एक आपात राहत समन्वयक ने कहा कि यदि सोमालिया को तुरंत अंतर्राष्ट्रीय मदद नहीं भेजी गई तो गर्मी के मौसम के अंत तक 20 लाख से अधिक पुरुष, महिलाएं और बच्चे भूखमरी से मौत हो सकती है। यूएन के under secretary general Mark Lowcock ने कहा कि सूखा पड़ने के बाद सोमालिया को करीब 70 करोड़ डॉलर की ज़रूरत है। बारिश नहीं होने से पशुओं की मौत हो रही है और फसल बर्बाद हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि यूएन के केंद्रीय आपदा राहत कोष ने सूखे से प्रभावित इथोपिया और केनिया के साथ साथ सोमालिया में दैनिक आवश्यकता की चीज़ों, पानी और खाने की कमी को पूरा करने के लिए चार करोड़ पाँच लाख डॉलर की राशि आवंटित की है। मार्क ने कहा कि सोमालिया की आबादी एक करोड़ पाँच लाख है, इसमें से तीस लाख लोग सिर्फ भोजन की न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। भोजन की कमी की स्थिति पिछली सर्दियों की तुलना में काफ़ी खराब हो गई है। मुंबई हमलों के सरगना और जमात उद दावा यानी जेयूडी चीफ हाफिज सईद को पहली बार पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की सरकार ने लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में बुधवार को ईद की नमाज का नेतृत्व नहीं करने दिया। सरकार के इस कदम के कारण सईद को अपने घर जौहर टाउन के निकट स्थानीय मस्जिद में ही नमाज पढ़ना पड़ा। जमात चीफ सईद गद्दाफी स्टेडियम में ईद की नमाज का नेतृत्व करना चाहता था, लेकिन पंजाब सरकार के अधिकारी ने उसे बताया कि वह ऐसा नहीं कर सकता। आपको बता दें कि गद्दाफी स्टेडियम हाफिज सईद का पसंदीदा स्थान है। एक अधिकारी ने न्यूज़ एजेंसी पीटीआई को बताया कि अगर वह ऐसा करता तो सरकार उसे गिरफ्तार कर सकती थी। उन्होंने कहा कि सईद के पास सरकार का निर्देश मानने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा था। इसके बाद उसने गद्दाफी स्टेडियम में नमाज का नेतृत्व करने का विचार छोड़ दिया। शिवसेना ने जम्मू कश्मीर में मुख्यमंत्री को लेकर हिंदू कार्ड खेला है। शिवसेना ने कहा कि जम्मू कश्मीर में अगला मुख्यमंत्री हिंदू ही होगा। शिवसेना के मुखपत्र सामना में छपे लेख के मुताबिक जम्मू कश्मीर का जम्मू इलाका कश्मीर के मुकाबले बड़ा है, लेकिन यहाँ पर हिंदू मुख्यमंत्री न बन पाए, इसके लिए कश्मीर में विधानसभा की ज़्यादा सीटें रखी गई हैं। लेकिन अब नए सिरे से परिसीमन होने के बाद हालात बदलेंगे। शिवसेना ने सामना में लिखा कि नए गृहमंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर विधानसभा सीटों का भूगोल बदलना तय किया है। जम्मू कश्मीर का अगला मुख्यमंत्री हिंदू ही होगा। इसके लिए मतदाता क्षेत्रों का परिसीमन अर्थात डिलिमिटेशन करना तय किया है। जम्मू कश्मीर विधानसभा में सबसे अधिक विधायक कश्मीर घाटी से चुनकर आते हैं। पूरे देश में पिछले कई दिनों से भीषण गर्मी का कहर जारी है। इस बीच केरल में मानसून आने का असर देखा गया। कई इलाकों में बारिश हुई है। केरल में आधिकारिक तौर पर मानसून के 8 जून तक दस्तक देने की संभावना है। आमतौर पर मानसून 1 जून को केरल पहुंच जाता है और इसके साथ ही आधिकारिक तौर पर 4 महीने के बारिश के मौसम का आगाज़ होता है। मौसम की जानकारी रखने वाली एजेंसी स्काईमेट के मौसम विज्ञानी समर चौधरी ने बताया कि अगले 48 घंटों के अंदर केरल में मानसून पहुंच सकता है। हालांकि इस साल मानसून कमजोर रहेगा। साउथ वेस्ट मानसून केरल में सबसे पहले दस्तक देता है, जिसके बाद देश के कई हिस्सों में बारिश देखने को मिलती है। हालांकि सुबह से मौसम विभाग ने बारिश की चेतावनी जताई है।
भीषण गर्मी की वजह से दिल्ली, बिहार, उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में हाहाकार मचा हुआ है। हालांकि कई जगहों पर गर्मी से थोड़ी राहत की खबर भी है। दिल्ली और इसके आसपास के क्षेत्रों के लिए मानसून की सामान्य तिथियां जून के अंतिम सप्ताह में हैं, लेकिन इसमें 10-15 दिनों की देरी भी हो सकती है। पड़ोसी देश बांग्लादेश की मशहूर अभिनेत्री अंजू घोष बीजेपी में शामिल हो गई हैं। अंजू घोष के बीजेपी ज्वाइन करते ही पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने बीजेपी पर सवाल खड़े किए हैं, क्योंकि वह बांग्लादेशी नागरिक है। अंजू घोष राजधानी कोलकाता में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष की मौजूदगी में पार्टी में शामिल हुई है। ममता की पार्टी टीएमसी के नेता दीप्तांशु चौधरी ने इस मसले को लेकर सोशल मीडिया साइट Facebook पर एक पोस्ट लिखा है। उन्होंने अंजू घोष की नागरिकता का विरोध करते हुए कहा कि एक बांग्लादेशी नागरिक इस देश की किसी पार्टी की सदस्यता कैसे ले सकती है। सलमान खान की ईद रिलीज भारत को ज़बरदस्त रिस्पांस मिल रहा है। उम्मीद की जा रही कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कमाई के लिए रिकॉर्ड बनाएगी, लेकिन इस बीच भारत के ऑनलाइन लीक होने की खबर आ रही है। ये मेकर्स के लिए एक बड़ा झटका हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सलमान खान की फिल्म भारत को हैकिंग के लिए बदनाम वेबसाइट तमिल रॉकर्स ने लीक कर दिया है। ऑनलाइन लीक की घटना से भारत के निर्माताओं को नुकसान उठाना पड़ सकता है। सौ करोड़ के बजट में बनी सलमान खान की भारत के लिए वैसे भी दोहरी चुनौती है। भारत पर वर्ल्ड कप मैचों का असर पड़ने की आशंका है। अब ऑनलाइन लीक होना निर्माताओं के लिए किसी झटके से कम नहीं है। एक्ट्रेस सारा अली खान सिर्फ दो ही फिल्मों में खुद को बॉलीवुड में स्थापित कर चुकी हैं। इन दिनों सारा के पास कई प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें लव आजकल का सीक्वल और कुली नंबर एक फिल्म शामिल है। फिल्मों के अलावा सारा को अपना वजन घटाने की प्रेरणादायक जर्नी के लिए भी जाना जाता है। एक समय था जब सारा का वजन 90 किलो से ज़्यादा था। सारा ने एक इंटरव्यू में अपने वजन और पॉलिसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम समस्या के बारे में बताया। सारा ने कहा कि हम स्वीकार्य और समानता के बारे में बात कर सकते हैं, लेकिन क्या आप ऐसी फिल्म देखेंगे जिसकी लीड हीरोइन छियानवे किलो की हो? अगर किसी समुदाय को मुझसे कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ दम लगा के हईशा देखें और फिर मुझसे बात करें। विलेन के किरदार में most favourite actor Gulshan Grover एक बार फिर पर्दे पर बैडमैन बनने को तैयार हैं। रोहित शेट्टी के निर्देशन में बन रही फिल्म सूर्यवंशी में जहां अक्षय कुमार हीरो होंगे, वहीं गुलशन ग्रोवर विलेन के रूप में नजर आएंगे। साल 2020 में आने वाली फिल्म सूर्यवंशी की शूटिंग इस वक्त बैंकॉक में चल रही है। बैंकॉक में फिल्म की शूटिंग के दौरान फिल्म के नेगेटिव किरदार का भी खुलासा हो गया है। हाल ही में फिल्म में विलेन के बारे में अनाउंसमेंट की गई थी, लेकिन एक्टर का नाम अनाउंस नहीं किया गया था। इस अनाउंसमेंट के बाद से ही लोगों में विलेन को लेकर उत्सुकता थी। गुलशन ग्रोवर ने जब टीम को ज्वाइन कर लिया तो फिल्म के विलेन के बारे में लोगों को पता चल चुका है। गुलशन ग्रोवर की एक्टिंग से लोग अच्छी तरह वाकिफ हैं। उन्होंने पहले भी नेगेटिव किरदार निभाए हैं और एक बार फिर गुलशन बैडमैन बनने को तैयार हैं।
सचिन तेंदुलकर ने कहा कि भारत ने बहुत अच्छी तरह से मैच खेला और भारत ने अच्छी शुरुआत की है। उन्होंने कहा कि भारत ने गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों अच्छी की। हमारी टीम से उम्मीदें थीं, टीम इंडिया उस पर खरी उतरी है। क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर ने कहा कि गेंदबाजों ने कमाल का खेल दिखाया। उन्होंने कहा कि बुमराह ने अच्छी शुरुआत की, उसके बाद युजवेंद्र चहल ने जैसे बॉलिंग की है उससे साउथ अफ्रीका के क्रिकेटरों पर प्रेशर बना। सचिन ने कहा कि हमारे लिए वो एक ऐसा मोमेंट था जिसने भारत की स्थिति को मजबूत बना दिया। मौसम की स्थिति को देखते हुए टॉस पर सचिन तेंदुलकर ने कहा कि मैं हैरान था, जो स्थिति थी और पिच की जो हालत थी उसमें लगा कि हम पहले बॉलिंग कर लेते। भारत ने बुधवार को आईसीसी विश्व कप 2019 के पहले मैच में दक्षिण अफ्रीका को छह विकेट से हरा दिया। भारतीय गेंदबाजों ने साउथैम्पटन के the rose bowl stadium में खेले गए इस मैच में दक्षिण अफ्रीका को 50 ओवरों में 227 रनों पर रोक दिया था। इस लक्ष्य को भारत ने सैंतालीस दशमलव तीन ओवर में चार विकेट खोकर हासिल कर लिया। भारत ने आईसीसी विश्व कप 2019 के पहले मैच में दक्षिण अफ्रीका पर बड़ी जीत के साथ अपने मिशन का आगाज़ किया है। टीम के उपकप्तान रोहित शर्मा के नाबाद शतक की बदौलत भारत ने छह विकेट से यह मुकाबला जीत लिया। हालांकि शुरुआती झटकों से एक वक्त पर भारतीय टीम के लिए 228 रनों का लक्ष्य भी मुश्किल नजर आ रहा था, लेकिन रोहित ने एक छोर संभाले रखा और अंत में टीम के जीत मिलाकर ही लौटे। इस शतकीय पारी के लिए रोहित शर्मा को अपनी बल्लेबाजी शैली भी बदलनी पड़ी। Man of the match Rohit Sharma ने जीत के बाद कहा कि उनकी कोशिश मुश्किल विकेट पर बेसिक्स पर बने रहने और साझेदारियां करने की थी। रोहित ने गेंदबाजों के लिए मददगार पिच पर 144 गेंदों पर 13 चौके और दो छक्कों की मदद से नाबाद 122 रनों की पारी खेली। विश्व कप में यह रोहित का दूसरा शतक है। रोहित ने कहा कि इस पिच में गेंदबाजों के लिए कुछ था, मैं अपना स्वाभाविक खेल नहीं खेल सका। मुझे अपने शॉट्स खेलने के समय लगा मुझे अपने कुछ शॉट्स भी रोकने पड़े। शुरुआत में मेरी कोशिश बॉल छोड़ने की थी, मैं अपने बेसिक्स पर बने रहना चाहता था और साझेदारियां करना चाहता था।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.